जय श्री श्याम, राधे राधे। RadhaRukmanKiRasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम kakdi Ki Sabji बनाएंगे। kakdi Ki Sabji बहुत ही नॉर्मल sabji है और इस सीजन में ककड़ी बहुत आ रही है अभी तो, तो हर घर में kakdi Ki Sabji बनाकर खाई जाती है। बहुत ही नॉर्मल सी बात है, लेकिन आप मेरी तरीके से बनाएंगे ना तो sabji सबको बहुत पसंद आने वाली है। इसको हम हल्का सा शाही टच देंगे और एक सीक्रेट मसाला इसमें डालेंगे जिससे कि ये sabji बड़ों को ही नहीं बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा, स्किप कर कर के वीडियो को बिल्कुल भी मत देखिएगा, पूरा देखिएगा तभी आप इस sabji को मेरी तरह से बना पाएंगे। और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए आप सब्सक्राइब कर लीजिए RadhaRukmanKiRasoi को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 400 ग्राम ककड़ी ले ली है, अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है। अब अपने पसंद के अनुसार इसको कट कर लीजिए और हल्का सा टेस्ट ज़रूर कीजिएगा, वरना ककड़ी जो होती है ना वो खारी आ जाती है। आप अपने पसंद के हिसाब से इसको कट करके तैयार कर लीजिए। फिर यहाँ पर ये 3 मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर ले लिए हैं, 2 हरी मिर्ची ले ली है, 1 चम्मच भर के मैंने किशमिश ले लिए और काजू ले लिए हैं और 1 इंच ले लिया है अदरक का टुकड़ा, इसको भी हम कट कर लेंगे। और एक मिक्सर जार में इन सभी चीज़ों को हम डाल देते हैं। काजू और किशमिश इसलिए डाल रहे हैं कि हल्का सा इसमें हम शाही टच देने वाले हैं। sabji आपकी इससे बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होगी। और अब आप इसको बिल्कुल फाइन पेस्ट मत बनाइएगा, हल्का सा दरदरा रखिएगा और इसका दरदरा सा पेस्ट बना के आप तैयार कर लीजिए। मिर्च आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने 2 लिए, अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं तो 1 हरी मिर्ची डाल दीजिए। अब जो अदरक था उसको भी मैंने कट करके इसमें डाल दिया है। इससे अच्छे से ये पीसकर तैयार हो जाएगा, वरना इसमें बहुत ही मोटा-मोटा रह जाता है अदरक। अब इसका दरदरा सा पेस्ट बना लीजिए। तो देखिए, मैंने इसका दरदरा सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो लीजिए, पेस्ट हमारा तैयार है। अब चलिए हम sabji बनाते हैं। तो मैंने 1 चम्मच भर के इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल को अच्छे से पहले आप गरम कर लीजिए, गरम करके फिर हल्का सा कर लीजिए ठंडा। और जब हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसमें 1/4 चम्मच मैंने हींग डाल दी है। बाकी मैं अभी कुछ भी खड़े मसाले इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं कर रही हूँ, आप चाहें तो डाल सकते हैं, जैसे कि लौंग हुआ, तेज़पात हुआ, दालचीनी का टुकड़ा या बड़ी इलायची या छोटी इलायची, पर मैंने नहीं डाला है। और फिर मैंने इसमें आधा चम्मच डाल दिया है राई के दाने और आधा चम्मच ही मैंने इसमें जीरा डाल दिया है। अच्छे से इनको तड़कने दीजिए और तड़कने के बाद में जब हल्का सा ऑयल हमारा ठंडा हो जाए तो इसमें लाल मिर्च डाल दिए और डालते ही तुरंत आप अपना पेस्ट डाल दीजिए जो हमने बनाकर तैयार किया है। उससे लाल मिर्ची जो होगी ना वो जलेगी नहीं हमारी। अब जो बाकी के मसाले हैं वो भी इसमें डाल देते हैं। तो 1/4 चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी पाउडर, एक से सवा चम्मच इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर। पहले एक चम्मच डाल दिए, अब थोड़ा सा मैं और डाल देती हूँ। और टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दीजिए। नमक आप हमेशा ही अपने स्वादानुसार डालें। तो बस मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक इसमें डाल दिया है। अब सारे मसालों को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। सभी मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब उसी बाउल के अंदर डाल के हम थोड़ा सा इसमें पानी डाल देंगे, क्योंकि मसालों को हमें अभी पकाना है तो हल्का सा इसमें पानी डाल देते हैं ताकि अच्छे से हमारे मसाले पककर तैयार हो जाए। एक बार इसको मिक्स कर देते हैं। अब इसको हम ढक देंगे और ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर जब तक कि हमारी ये ग्रेवी अच्छे से पक नहीं जाती है, मसाले अच्छे से नहीं पक जाते हैं, एक अच्छी सी इसमें खुशबू आने लगेगी, तब तक आप इसको पका लीजिए। गैस की फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। आप चाहें तो बीच-बीच में इसको चला भी सकते हैं। तो देखिए हमारी बहुत ही अच्छे से ग्रेवी पककर तैयार हो चुकी है। एक बार इसको फिर से हम चला देते हैं। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार होगी फ्रेंड्स, यकीन मानिए। मैंने पहले भी kakdi Ki sabji डाली है, वो भी आप लोगों को बहुत पसंद आई है, ककड़ी चना दाल की। अब जो हमने ककड़ी कट की थी वो इसके अंदर डाल देते हैं। तो मैंने इस साइज में कट की है इनको गोल गोली, इस तरह से बहुत ही सुंदर लगती है ककड़ी जब कट करते हैं तो। तो बस सेम साइज में मैंने इनको कट कर लिया था। अब मैंने सारी इसमें डाल दिए। अच्छे से आप ग्रेवी में इसको मिक्स कर लीजिए एक बार। गैस की फ्लेम को इस समय हाई कर लीजिए और फटाफट फटाफट इसको चला लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसके अंदर हम थोड़ा पानी डाल देंगे। तो मैं एक कटोरी पूरा भर के इसमें पानी डाल रही हूँ, क्योंकि ककड़ी हमारी अभी पकी हुई नहीं है तो इसको पानी की आवश्यकता है। और बस अच्छे से एक बार इसको चला देते हैं। तो जब इसमें एक उबाल आ जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर जब तक कि हमारी ककड़ी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती है इसको हम पकाकर तैयार कर लेंगे। एक बार इसको ढक देंगे। आप बीच-बीच में इसको खोल लीजिए और पानी भी चेक करते रहिएगा और इस तरह से आप इसको पकाकर पूरी सब्जी को रेडी कर लीजिए जब तक कि हमारी ये ककड़ी पूरी अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाती है। और देखिए मैंने बीच में ही इसको एक बार खोल लिया है, तो जो ताज़ा पुदीने की पत्तियाँ होती है ना वो मैंने इसमें डाल दी है। आप ज़रूर से डालिएगा अगर आपके पास में है तो। अगर पुदीने की पत्तियाँ नहीं हैं तो पूरी सब्जियाँ बनने के बाद में आप इसके अंदर पुदीने का पाउडर भी डाल सकते हैं। वो पूरी सब्जी बनने के बाद डालिएगा। मैं पुदीने की पत्तियाँ डाली है मैंने, तो मैंने बीच में ही डाल दी है। इससे इसका अंदर जो अरोमा आएगा ना पुदीने का, वो बहुत ही गज़ब का आएगा और सब्जी भी हमको ये नुकसान नहीं करती है, वरना kakdi Ki SabjiKakdi कई लोगों को पित्त बनाती है। तो आप पुदीना डाल देंगे ना तो वो बिल्कुल भी आपको नुकसान नहीं करेगी। तो देखिए हमारी सब्जी बहुत ही बढ़िया सी बनकर तैयार हो चुकी है। एक बार हम इसको चेक कर लेंगे कि हमारी जो ककड़ी है वो सॉफ्ट हुई या नहीं हुई है। तो लीजिए हमारी ककड़ी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है, मैंने चेक कर लिया है इसको। अब कुछ मसाले इसमें हमको और डालने हैं अभी। तो पहले तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, क्योंकि हमने कोई भी इसमें खड़े मसाले यूज़ नहीं किए थे और शाही सब्जी बना रहे हैं तो गरम मसाला डालना तो बनता है। आप चाहें तो पहले इसमें खड़े मसाले भी डाल सकते हैं, फिर आप इसमें गरम मसाला मत डालिएगा। और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा सा इसको मैश कर दीजिए ताकि हल्की सी हमारी सब्जी जो है ना वो घुटवा सी बन के तैयार हो, तो सब्जी बहुत अच्छी लगती है। अब देखिए मैं इस सब्जी को हल्का सा खट्टा मीठा बनाऊंगी, तो थोड़ी सी मैं इसमें शुगर डाल रही हूँ, बस एक चम्मच। थोड़ी सी हमने इसमें किशमिश भी डाल दी थी तो उसका भी इसमें मिठास हो चुका है, बस इतना ही डालूंगी मैं। आप अगर चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं अगर आपको पसंद नहीं है तो, वरना आप इस तरह से बनाएंगे ना तो सब्जी बहुत अच्छी बनती है। अब देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ मेरा सीक्रेट मसाला, तो मैं इसमें डाल रही हूँ सांभर मसाला। ये डालने से सब्जी के अंदर बहुत ही गज़ब का फ्लेवर आएगा और बच्चे भी इस सब्जी को मांग मांग कर खाएंगे, उन्हें भी ये सब्जी बहुत पसंद आएगी। तो बस लीजिए हमारी पूरी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। थोड़ा सा मैंने पानी इसमें और डाल दिया है, मुझे हल्की सी गाढ़ी लग रही थी। अब फिर से इसको एक बार हम ढक देंगे ताकि जो सांभर मसाले का फ्लेवर है ना वो सब्जी में हमारा बहुत ही अच्छे से आ सके। तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर दिया। एक बार फिर से इसको हम ढककर छोड़ देते हैं बस एक से दो मिनट के लिए। और लीजिए हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। तो अब अगर आप चाहें तो इसमें हल्का सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं खटास के लिए, पर मेरे जो टमाटर थे वो बहुत ही ज़्यादा खट्टे थे, इसलिए मैं इसमें खटाई के लिए अब कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। आप चाहें तो अमचूर पाउडर या नींबू का रस दोनों में से कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो। तो लीजिए सब्जी रेडी है, तो इसको फटाफट से कर लेते हैं सर्व। तो देखिए सब्जी कितनी सुंदर लग रही है देखने में ही, और बहुत ही लिपटवा सी सब्जी बनकर तैयार हुई है। आप चाहें तो इसमें ग्रेवी ज़्यादा भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर है कि आपको सब्जी ग्रेवी वाली पसंद है या इस तरह से लिपटवा पसंद है। मैं तो आज इसको बिल्कुल इसी तरह से खाने वाली हूँ और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है। तो आप भी इस सब्जी को बनाइएगा और एंजॉय कीजिएगा और मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक ज़रूर से कीजिएगा, अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। जय श्री श्याम, राधे राधे।